आइए आज देखते हैं कि अर्थशास्त्र में सांख्यिकी का प्रयोग किस प्रकार किया जाता है। सांख्यिकी यानी कि स्टेटिस्टिक्स की अगर हम बात करें तो स्टेटिस्टिक्स लैटिन भाषा के स्टेटस शब्द से लिया गया है। जर्मनी में इसे स्टैटिस्टिक और इटालियन में इसे स्टेटिस्टा कहते हैं। कुल मिलाकर तीनों का अर्थ एक ही है, स्टेट यानी कि राज्य। यानी कि तत्कालीन समय में हम ये कह सकते हैं कि उस समय राज्य में संख्यात्मक प्रबंध व्यवस्था जो होती थी, उसी से लेकर ये स्टेटिस्टिक्स यानी कि सांख्यिकी शब्द बना है। सांख्यिकी शब्द को विस्तार से समझने के लिए इसे दो भागों में वर्गीकृत किया जा सकता है, बहुवचन सांख्यिकी और एकवचन सांख्यिकी। बहुवचन सांख्यिकी की अगर हम बात करें तो यहाँ पर मात्रात्मक सूचनाओं या आंकड़ों को शामिल किया गया है जो संख्या से संबंधित होते हैं। अब क्योंकि हम संख्या की बात कर रहे हैं तो यहाँ एक और महत्वपूर्ण बात देखने को मिलती है कि इसमें किसी एक व्यक्तिगत आंकड़े को शामिल नहीं किया जाएगा। यानी अगर मैं कहूँ कि राम को दसवीं की परीक्षा में गणित में बीस अंक मिले, अब क्योंकि ये व्यक्तिगत है, एक व्यक्ति विशेष के लिए, एक बच्चे विशेष के लिए है, तो इसका जो 20 अंक है वो सांख्यिकी नहीं माना जाएगा। कब ये सांख्यिकी होगा? जब मैं ये कहूँ कि कक्षा दसवीं के 50 विद्यार्थियों के गणित विषय के औसत अंक 100 हैं। गणित विषय के औसत अंक 100 हैं बोलने का मतलब दसवीं कक्षा के सभी विद्यार्थियों के समूह को वो दर्शा रहा है, यानी कि ये जो मेरा आंकड़ा था वो किसी एक व्यक्ति विशेष, किसी एक विद्यार्थी विशेष के लिए ना होकर वो पूरे विद्यार्थियों के समूह के लिए था। तो कहने का मतलब ये है कि इनमें उन्हीं संख्यात्मक आंकड़ों को शामिल किया जाएगा जो व्यक्तिगत ना होकर सामूहिक रूप में होंगे। आइए देखते हैं कि बहुवचन सांख्यिकी के संबंध में विद्वानों ने क्या परिभाषा दी है। बहुवचन सांख्यिकी के अंतर्गत हम होरेस सेक्रिस्ट की एक परिभाषा पर नजर डालते हैं। इनके अनुसार समंक यानी कि आंकड़े तथ्यों के उस समूह को कहते हैं जो अनेक कारणों द्वारा पर्याप्त सीमा तक प्रभावित होते हैं, जो संख्याओं में व्यक्त किए जाते हैं।
यथोचित शुद्धता के अनुसार जिनकी गणना या अनुमान लगाया जाता है, जिन्हें किसी पूर्व निश्चित उद्देश्य के लिए एक सुव्यवस्थित तरीके से एकत्र किया जाता है तथा जो तुलना के लिए एक दूसरे से संबंधित होते हैं। इस पूरी परिभाषा का अगर, अगर हम सूक्ष्म विश्लेषण करें तो कुछ बिंदु जो हमारे सामने निकल कर आएँगे उसे हम ये जो बहुवचन के रूप में हम सांख्यिकी को देख रहे हैं उसकी विशेषता या उसके महत्वपूर्ण बिंदु के रूप में देख सकते हैं। आइए देखते हैं वो कौन-कौन से बिंदु हैं जिसमें हम देखते हैं। पहला, पहली बात ये हमको देखने को मिलती है कि एक्चुअली ये तत्वों के समूह की बात करता है। जैसे अभी हमने इसके अर्थ में भी देखा था कि सांख्यिकी किसी एक व्यक्ति विशेष, जैसे हमने विद्यार्थी का एक उदाहरण देखा था, एक विद्यार्थी या विद्यार्थियों का एक समूह। तो यहाँ पर इन्होंने बताया है कि सांख्यिकी जो है वो पूरे समूह का अध्ययन करती है। जैसे कि अगर हम बोले कि परिवार के एक सदस्य की मासिक आय दस हजार रुपये प्रति माह है, तो यहाँ पर ये कोई संख्यात्मक आंकड़े, ये सांख्यिकी का आंकड़ा नहीं कहलाएगा। लेकिन हम बात अगर राष्ट्रीय आय, प्रति व्यक्ति आय, एक देश की आय की बात करते हैं, पूरे परिवार के आय की बात करते हैं, तो वहाँ पर वो जो आंकड़े हमको ग्रुप में मिलते हैं, समूह में जो मिलते हैं, वो आंकड़े सांख्यिकी के आंकड़े कहलाते हैं। दूसरी एक विशेष बात इसमें मिलती है कि इसको संख्याओं में व्यक्त किया जाता है। जैसे अगर मैं बोलूं कि राम जो है वो श्याम से लंबा है, तो मेरा इस तरह से कहना कोई सांख्यिकी आंकड़ा, लंबा या छोटा होना कोई सांख्यिकी आंकड़ा नहीं कहलाएगा। लेकिन अगर मैं ये बोलूं कि राम की जो हाइट है वो पाँच फुट पाँच इंच है, श्याम की जो हाइट है वो पाँच फुट तीन इंच है, तो ये अंडरस्टूड है कि कौन लंबा है कौन छोटा है। मैंने यहाँ पर संख्यात्मक आंकड़े दे दिए हैं, तो इस चीज को हम सांख्यिकी के अंतर्गत शामिल कर सकते हैं। कहने का मतलब ये है कि संख्या का होना आवश्यक है। तीसरी बात ये देखने को मिलती है कि इसमें जो आंकड़े होते हैं वो बहुत से कारणों से प्रभावित होते हैं। जैसे मान लीजिए कि एक निष्कर्ष हम निकाले, हमने एक, एक आउटपुट हमको ये मिला सर्वे के बाद कि किसी देश की जन, जनसंख्या में गत वर्ष की तुलना में इस वर्ष 10% की वृद्धि हुई। ये हमने एक पॉइंट निकाला, लेकिन ये यहीं तक सीमित नहीं रहता, इसके पीछे बहुत से कारण हैं।
जन्म दर, मृत्यु दर, परिवार नियोजन, वहाँ के लोगों की शिक्षा का स्तर, ऐसे बहुत सी चीज़ें हैं जो इनके पीछे के कारण बनी होंगी। तो ये एक महत्वपूर्ण बात। अगला बिंदु, सांख्यिकी में जो आंकड़े होते हैं वो बहुत ही व्यवस्थित होते हैं। आगे आने वाले चैप्टर्स में हम पढ़ेंगे कि किस प्रकार हम एक सर्वे के अनुसार कुछ आंकड़ों को एकत्रित करते हैं और उनका टेबुलेशन करते हैं, सारणीयन करते हैं, फिर ग्राफ बनाते हैं, तो वो बहुत ही व्यवस्थित रूप में संकलित किए जाते हैं। अगला एक इनकी विशेषता हम ये भी कह सकते हैं कि परस्पर संबंधित आंकड़े होते हैं, तभी तो हम उनकी तुलना कर पाएंगे। जैसे किसी देश में हम जनसंख्या के आंकड़े निकालें तो वो जनसंख्या के आंकड़ों की तुलना हम पिछले बार की जनगणना की जनसंख्या के आंकड़ों से कर सकते हैं, या हम किसी कक्षा में विद्यार्थियों की आयु निकालें, औसत आयु निकालें, तो आयु की तुलना हम आयु से करेंगे या प्राप्तांक की तुलना हम प्राप्तांक से करेंगे। तो कुल मिला के कहने का मतलब है कि जो समंक होते हैं वो आपस में क्या होते हैं, संबंधित होने चाहिए। हम आयु की कैलकुलेशन किए और यहाँ पे हम अंकों की कैलकुलेशन कर रहे हैं, तो हम अंक को आयु से कैसे सहसंबंध स्थापित करेंगे, कैसे हम उसकी तुलना करेंगे, है ना। तो सांख्यिकी में हम जो आंकड़े निकालते हैं वो परस्पर संबंधित आंकड़े होते हैं, ताकि हम उनकी एक दूसरे से तुलना कर सकें। ये तो थी बहुवचन सांख्यिकी की बात। अब अगर हम इसको एक वचन सांख्यिकी के रूप में अगर हम इसका अध्ययन करते हैं तो आइए देखते हैं कि इसकी किस प्रकार से परिभाषा दी जा सकती है। क्रॉस्टन एंड काउडन ने एक वचन सांख्यिकी की जो परिभाषा दी है उसमें इन्होंने कहा है कि सांख्यिकी को संख्यात्मक आंकड़ों के संकलन, प्रस्तुतिकरण, विश्लेषण और निर्वचन के विज्ञान के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। ऐसी ही परिभाषा और कई विद्वानों द्वारा दी गई है। सभी ने सांख्यिकी को आंकड़ों के संकलन, प्रस्तुतिकरण, विश्लेषण, निर्वचन इन सबसे परिभाषित किया है। तो कुल मिलाकर हम एक वचन सांख्यिकी के बारे में यह कह सकते हैं कि एक प्रकार से ये संख्यात्मक आंकड़ों को एकत्र करने, उनका विश्लेषण करने, निर्वचन करने, उनको प्रस्तुत करने की एक विधि है। ये विधि शब्द का प्रयोग हम इसके लिए कर सकते हैं। आइए देखते हैं कि इसके अनुसार एक वचन सांख्यिकी में कौन-कौन से बिंदु हमारे सामने स्पष्ट होते हैं। तो अगर हम क्रॉस्टन एंड काउडन की ही परिभाषा को ले लें तो पहला बिंदु हमारे सामने आता है कि ये आंकड़ों का संकलन है। यानी कि अगर हमको किसी भी विषय पे कोई सर्वे करना है, यानी कोई संख्यात्मक आंकड़े हमको चाहिए, तो उसके लिए हम सबसे पहले आंकड़ों का संकलन करते हैं। आंकड़ों का संकलन करने के लिए हम प्रश्नावली तैयार करते हैं। प्रश्नावली के बहुत से प्रारूप होते हैं, बहुत सारे प्रश्नावली के बारे में जो जानकारी है वो हम अपने आगे आने वाले अध्यायों में विस्तार से पढ़ेंगे। फिलहाल मैं आप लोगों को सिर्फ इतना ही बता रही हूँ कि प्रश्नावली कुछ इस तरह से प्रारूप में होती है। एक उदाहरण है हमारे पास कि हम गांव में महिला और पुरुष के शिक्षा के स्तर को अगर हमको जानना है तो हम एक इस तरह की प्रश्नावली तैयार कर लेंगे, जिसमें किन-किन बातों का उल्लेख होगा कि एक गांव में महिलाओं की संख्या कितनी है, पुरुषों की संख्या कितनी है, जो महिला है वो किस आयु वर्ग के हैं, जो पुरुष है वो किस आयु वर्ग के हैं, और जो महिलाएं हैं उनकी शिक्षा कितनी है, किसने कितनी क्लास तक पढ़ा है, और वही जानकारी हम पुरुष के बारे में भी जानेंगे। इसलिए हम इस तरह की एक प्रश्नावली तैयार कर लेंगे। इसे हम कह कहेंगे आंकड़ों का संकलन। वैसे ही हम क्या करेंगे, इनका वर्गीकरण करेंगे। वर्गीकरण करना मतलब हम श्रेणियों में विभाजित कर देंगे। जब ये प्रश्नावली जो गांव के सदस्य हैं वो भरकर हमें दे देंगे तो हम उनमें उनको संकलित करने के बाद, एकत्र करने के बाद हम उसका क्लासिफिकेशन करेंगे। यानी कि हम इस तरह से एक टेबल का निर्माण करेंगे और हमको प्रश्नावली से जो जानकारी मिली है उसको हम इस टेबल में भर देंगे। कुल आयु वर्ग हम बना लेंगे, कुल स्त्रियों की संख्या आयु के अनुसार निकाल लेंगे, पुरुषों की संख्या आयु के अनुसार निकाल लेंगे, शिक्षा का स्तर हम इसके अनुसार से निकाल सकते हैं। मतलब इस तरह से हमको यहाँ पे वर्गीकरण करना है। उसके बाद तीसरा जो हमारा स्टेप रहेगा वो रहेगा ये जो हमने टेबुलेशन किया है, तालिका बनाई है या हमने अपने संकलित आंकड़ों को सूचीबद्ध किया है, इसको हम और अच्छे से सुंदर तरीके से सुव्यवस्थित ढंग से प्रस्तुत करने के लिए ग्राफ बनाते हैं। एक ग्राफ का मैं आपको प्रारूप बता रही हूँ, सिंपल कुछ इस तरह से ग्राफ बनते हैं जिनमें हम हमारा जो टेबुलेशन रहता है, हमारी जो सारणी रहती है उसके अकॉर्डिंग हम इसमें सारी चीज़ों को व्यवस्थित करते हैं। आय व्यय में अगर हम कुछ निकाल रहे हैं, हम स्त्री पुरुष की शिक्षा का स्तर निकाल रहे हैं, तो हम इस तरह से एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस लेके हम एक ग्राफ का निर्माण करते हैं। क्यों करते हैं? ताकि उस टेबल को हम बहुत अच्छे से प्रस्तुत कर सके, बहुत अच्छे से लोगों को समझा सकें।
वैसे ही नेक्स्ट स्टेप में हम यहाँ पर विश्लेषण करते हैं। विश्लेषण करने के लिए हम क्या करते हैं, अभी हम अपने आगे आने वाले चैप्टर्स में माध्य, माध्यिका, बहुलक, अपकिरण जैसे शब्दों का प्रयोग करेंगे, यानी कि अपने आप में ये पूरे के पूरे एक अध्याय है। इनके अंतर्गत पढ़ेंगे हम कि किस प्रकार से सांख्यिकी के अंतर्गत संकलित किए गए आंकड़ों का हम विश्लेषण करते हैं। इन आंकड़ों का विश्लेषण करने के बाद जो लास्ट हमारा आ, काम है वो है निर्वचन। निर्वचन करना यानी निष्कर्ष निकालना। अब तुलना, यहाँ पर हम तुलना की स्थिति में पहुँच जाते हैं क्योंकि सारे आंकड़े हमारे पास आ चुके हैं, पूर्व के आंकड़े ऑलरेडी है हमारे पास। तो यहाँ पर हम तुलना करते हैं कि जैसे हमने शिक्षा का स्तर निकाला तो हम ये देखेंगे कि गत वर्ष शिक्षा का क्या स्तर था, अभी कितना है, या हम आय का स्तर निकाल रहे हैं तो गत वर्ष कुल आय कितनी थी, अभी कितनी है। इस तरह से हम यहाँ पे तुलना करने की स्थिति में पहुँच जाते हैं। तो ये जो सांख्यिकी है ये पूरी एक प्रक्रिया के रूप में चलती है जो कि आंकड़ों के संकलन से शुरू होकर निर्वचन पर समाप्त होती है, जिसको कि हम स्टेप बाय स्टेप आगे आने वाले अध्यायों में और विस्तार से समझेंगे। तो ये बात थी केवल सांख्यिकी के एक वचन और बहुवचन की अवधारणाओं की। अब हम देखते हैं कि सांख्यिकी के उपकरण क्या होते हैं। तो सांख्यिकीय उपकरण की अगर हम बात करते हैं तो ऐसा कोई टूल्स, ऐसा कोई इक्विपमेंट जैसा कुछ है नहीं। एक्चुअली जो सांख्यिकी में हम जिन विधियों का प्रयोग करते हैं, जिन तकनीकों का प्रयोग करते हैं, वही तकनीक सांख्यिकी के उपकरण कहलाते हैं। ओवरऑल अभी तक हमने जितने पॉइंट्स देखे हैं, यानी आंकड़ों का संकलन करना, उनको व्यवस्थित करना, वर्गीकरण करना, प्रस्तुत करना, विश्लेषण करना, ये सारी क्रियाएं जो होती हैं ये सांख्यिकीय तकनीक के अंतर्गत आती हैं और यही सारी तकनीक जो है वो सांख्यिकीय उपकरण कहलाती है। तो सांख्यिकी क्या है, एक वचन और बहुवचन के रूप में ये हमने देखा। अब हम देखते हैं सांख्यिकी का क्षेत्र क्या है। सांख्यिकी के क्षेत्र को हम तीन बिंदुओं के आधार पर पढ़ेंगे, जिसमें पहला है सांख्यिकी की प्रकृति, सांख्यिकी की विषय सामग्री और सांख्यिकी की सीमाएं। तो अगर हम सांख्यिकी की प्रकृति की बात करें तो जैसे कि पहले भी हम देख चुके हैं कि सांख्यिकी की प्रकृति वैज्ञानिक भी है, कलात्मक भी है, या फिर हम कहें तो वैज्ञानिक और कलात्मक दोनों हैं। तो अगर हम वैज्ञानिक प्रकृति की बात करते हैं तो सबसे पहले हमको देखना होगा कि विज्ञान, अगर हम बोले कि सांख्यिकी विज्ञान है तो हमको पहले ये जान लेना जरूरी होगा कि विज्ञान क्या है। अगर हम संक्षिप्त में विज्ञान के बारे में कुछ कहें तो हम ये बोल सकते हैं कि विज्ञान यानी कि किसी विषय का क्रमबद्ध अध्ययन, स्टेप बाय स्टेप हम किसी को समझते जाएं, क्रम से हम किसी को समझते जाएं तो वो विज्ञान के अंतर्गत आ सकता है। दूसरी अगर हम बात करें तो हम इसमें देखते हैं कि नियम और सिद्धांत, विज्ञान के कुछ अपने बनाए हुए नियम और सिद्धांत होते हैं। बिना नियम या बिना सिद्धांतों के अंतर्गत कोई भी कार्य अगर हम करते हैं तो उसको हम विज्ञान की श्रेणी में नहीं लाते। तो दूसरी बात, किसी विषय को विज्ञान मानने के लिए उसमें नियम और सिद्धांतों का होना आवश्यक है। तीसरा, अगर हम विज्ञान के बारे में जानना चाहें तो ये विश्लेषणात्मक होता है, कई चीज़ों को एनालिसिस करता है, उनका विश्लेषण करता है, कारण परिणाम संबंधों की व्याख्या करता है, ढूंढ के निकालता है। वैसे ही चौथी अगर हम बात करें तो ये अपने प्रयोगों के आधार पर कहीं ना कहीं पूर्वानुमान लगा लेने में भी सक्षम होता है। तो ये जो हमने चार पॉइंट देखे ये विज्ञान के विषय में थे कि अगर ऐसे तो बहुत सारी चीज़ें हैं विज्ञान में, लेकिन यहाँ पे अगर हम अध्ययन में सुविधा की दृष्टि से इन चारों चीज़ों को लेके चलें और इन चारों पॉइंट को अगर हम सांख्यिकी से मैच करें तो देखेंगे कि क्या सांख्यिकी को विज्ञान माना जा सकता है। बिल्कुल, अगर हम क्रमबद्धता की बात करें तो आपने देखा कि सांख्यिकी में किस प्रकार से क्रमबद्धता बनी रहती है। हमने इसके पहले देखा था कि जब हम आंकड़ों की बात करते हैं तो सबसे पहले हम आंकड़ों का संकलन करते हैं, उसके बाद हम उसका सारणीयन करते हैं, वर्गीकरण करते हैं, प्रस्तुतिकरण करते हैं और विश्लेषण या निर्वचन करते हैं। तो कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप होती हैं, क्रमबद्ध होती हैं। तो इस बिंदु के आधार पे हम कह सकते हैं कि सांख्यिकी भी अपने आप में एक विज्ञान है। वैसे ही अगर हम नियम सिद्धता की बात करें, सिद्धांतों की बात करें, नियमों की बात करें, तो सांख्यिकी में भी ऐसे बहुत से नियम हैं। जैसे हम यहाँ पे कह सकते हैं महांक जड़ता का नियम है, यहाँ पर सांख्यिकी निमित्तता के नियम की हम बात करते हैं, संभावना सिद्धांत की हम बात करते हैं। तो ये सारे सिद्धांत, ये सारे नियम सांख्यिकी के हैं। तो क्योंकि सांख्यिकी में भी कुछ ना कुछ नियम, कुछ ना कुछ सिद्धांत को हम फॉलो करके ही आगे बढ़ते हैं, तो हम यहाँ पे भी ये कह सकते हैं कि सांख्यिकी भी एक प्रकार का विज्ञान है। वैसे ही अगर हम तीसरे बिंदु की बात करें यानी कि विश्लेषण, तो जैसे साइंस में विज्ञान बहुत सारी चीज़ों का जब वो प्रयोग करता है, एनालिसिस करता है, वैसे ही हमने देखा कि जब हम आंकड़ों को संकलित कर लेते हैं, वर्गीकृत कर देते हैं, टेबुलेशन कर लेते हैं, उनसे हम ग्राफ बना लेते हैं, फिर उसका हम एक एनालिसिस करते हैं, हम उस पर विश्लेषण करते हैं। अगर हम जनसंख्या की बात कर रहे हैं तो किन किन आंकड़ों का हमने प्रयोग किया, किन किन प्रश्नावली के द्वारा हमने वो आंकड़े एकत्र किए, कहाँ कहाँ से हमने वो आंकड़े एकत्र किए, उसके बारे में कहीं ना कहीं एक विश्लेषणात्मक आधार उसका बन जाता है। तो इसको अगर हम साइंस से कोरिलेट करके देखें तो लगता है कि हाँ, सांख्यिकी भी एक विज्ञान है। वैसे ही अगर हम अगले बिंदु की बात करें तो पूर्वानुमान, जैसे मैंने आपको बताया कि विज्ञान में जो प्रयोग होते हैं, जो नियम सिद्धांत जो फॉलो किए जाते हैं, उनसे कहीं ना कहीं जिस विषय पर प्रयोग हो रहे होते हैं उनका पूर्वानुमान भी लगा लिया जाता है। तो बिल्कुल वैसा ही काम हम सांख्यिकी में भी करते हैं। जैसे अगर हम जनसंख्या के बारे में हम कुछ सर्वे करते हैं और उनसे आंकड़े कुछ प्राप्त करते हैं तो वृद्धि दर या कमी दर को देखते हुए आने वाले समय में उसकी क्या स्थिति रहेगी, हम उसका पूर्वानुमान लगा लेते हैं। तो इसके आधार पे भी हम कह सकते हैं कि सांख्यिकी एक विज्ञान है। ये तो रही सांख्यिकी को विज्ञान मानने की बात।